कैसे चलेला कुल दोनों जानी के? एक जानी के कुल लोग कहे ना कि एगो मेहरारू के जियावल खियावल बड़ी मुश्किल हो जाला, आप दू दू गो चलावत हई।
अरे भाई यही लोग अपना एडजस्ट कर लेती हैं। अब वही तो हम कहे कि ये हम हमारे लिए ये लोग भगवान ही हैं। और अब इस स्थिति में इस तरह की औरतें सबके बस की बात नहीं है। 2-2 औरतों को रखना और खर्चा मेंटेन कर लेना हाँ, वो बात है।
और वो भी विकलांग अवस्था। देखिए सही बात है मतलब विकलांग होते हुए दो औरतों को रखे हुए हैं और और दो औरत क्या एक जो है बीबी और एक साली। ये मानिए कि ये अपने बीबी के साथ साथ अपने साली को भी घरवाली बना लिए हैं और परिवार का अ, खर्च जो है अब इन्हीं लोग के सहारे क्योंकि ये तो विकलांग हैं लेकिन फिर भी ये बैठे बैठे सब कुछ एडजस्ट कर लेते हैं और अब जो है यूट्यूब पे आ गए हैं और यूट्यूब पे लगता है कि अब काम अच्छा होगा।
अब देखिए अब तो जनता जनार्दन है, अब जैसे मान लीजिए यही वीडियो बनाए हैं, अगर पब्लिक सपोर्ट कर दे और शेयर कर दे, सब लोग अ, इतना शेयर कर दे कि हर घर पे हर मोबाइल में चली जाए, तो शायद लोग जानने लगें इनको भी, तो हो सकता है इनकी वीडियो देखने लगें।
हम्म, हम्म।
इनकी वीडियो लोग देखने लगेंगे तो चल जाएगी, तो इनकी भी रोज़ी-रोटी चलने लगेगी।
अच्छा ये ऐसा तो नहीं ना सब लोग सोच रहे होंगे कि भी- अब बहुत लोगों के दिमाग में होगा कि आप लोग का चैनल है और इसके वजह से आप जो है इन लोगों को खड़ा करके अपनी बीवी बता रहे हैं।
नहीं, नहीं कहेंगे तो इनका आधार कार्ड लिया के दिखा देंगे, उस पे हमारा नाम लिखा हुआ है। ऐसी जी, ऐसी कोई बात नहीं है कि नहीं, ये प पात्र के रूप में ये हैं ये हैं, पात्र बनाए हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
दोनों लोगों अच्छा तो
जिसकी मर्ज़ी आके पता लगा सकता है कि नहीं हम सही कह रहे हैं, गलत कह रहे हैं।
सही बात है देखिए।
उस तरह से इनको देखने के बाद ब विश्वास नहीं ज जैसे हमारी शादी हुई थी ना, तो ये थी पहली बार जब आई थी तो हमारी माताजी की कुल्ली टूट गई थी, तो मऊ भर्ती थी वो, तो इनको हम लेके गए तो वहाँ एक ठाकुर थे, बाहर बैठे थे तो बुलाए हमको कहे कि ये कौन है?
हम्म, हम्म, हम्म,
तो हम कहे कि हमारी पत्नी है।
हम्म,
तो उस समय आई थी तो बहुत मतलब वो देखा तो कहा कि कौन पागल शादी कर दिया है।
हम्म,
मतलब इस तरह का शरीर एकदम शीशा की तरह चमक रही थी।
हम्म।
गाय मार देने के बाद ना इनकी शरीर खराब
अच्छा तो अ, विकलांग तो वो भी देख रहा हूँ कि विकलांग है।
हाँ, उनका भी वो उस तरह का नहीं था, उसमें क्या फोड़ा हो गया आँख में।
हाँ, पहले नहीं था बाद में हुआ।
हुँ।
हम्म।
फोड़ा हो गया, वो आँख डिस्टर्ब हो गई।
चलिए आप अ, आप लोगों से बातचीत करके अच्छा लगा। बाकी आप लोगों को कैसा लगा कोई आप लोग का सवाल हो तो एक बार कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, हम इन लोगों से जानना चाहेंगे और आपके कमेंट का रिप्लाई भैया जी देते रहेंगे। <laughs> देखते रहेंगे आपके कमेंट का रिप्लाई, जो भी सवाल होगा पूछिएगा।
नहीं, हम तो आपके सभी दर्शकों से यही निवेदन करेंगे कि जितना हो सके इस वीडियो को इतना वायरल कर दीजिए कि हर मोबाइल में चले जाए, ताकि कम से कम इनका हेल्प हो जाए। ये म शेयर करने से किसी तरह का पैसा नहीं लगेगा। अगर पैसा माँगा जाता तो हो सकता है कि सभी लोग ना दे पाएँ, लेकिन हर एक दर्शक चाहेगा ये काम कि नहीं शेयर कर दें, तो किसी एक शेयर से किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूर्ति हो जाए, तो उसको शेयर कर देना चाहिए और वास्तव में इ इनको ज़रूरत है।
हम्म,
अगर मान लीजिए हर मोबाइल में इनका ये वीडियो चला जाएगा तो उससे इनको लोग जानने लगेंगे और जानने लगेंगे तो शायद हो सकता है कि इनकी वीडियो भी लोग देखने लगें। 5% भी लोग देखने लगेंगे तो चलने लगेगा इनका भी रोज़ी-रोटी।
अब तो अब तो बड़ा खतरा मंडरात बा कुल सालियन पर आ कुल जीजन पर।
<laughs> ऐसा नहीं है, नहीं।
कुल साली पे खतरा मंडरात अब केहू जल्दी जाई ना मदद करे केहू के कि ऐसा ना होगा कि काम
नहीं, नहीं, अब जो जो हमारे साथ घटना है भगवान ना करे किसी के साथ हो।
सही बात है।
समझ रहे हैं? अब
सही बात है देखिए इन्होंने मजबूरी में ये सब किया है और मजबूरी में करना भी चाहिए ऐसे अगर कोई ऐसे पड़ाव पे आ जाता है तो इस तरह से सबको जो है सोचना चाहिए, समझना चाहिए।
अब इन्हीं को इन्हीं को देख लीजिए कि मतलब ये जिस स्थिति में है, मेरे साथ रहने की स्थिति में है, मैं इनके इनको साथ में रखने लायक हूँ, लेकिन हैं, परिस्थिति ना कराई है।
हम्म।
हाँ, वो बात है।
आप पैर के अभी आपका जो एक्सीडेंट हो गया, ये पैर का कैसे एक्सीडेंट हो गया?
ये पैर बचपन में नहीं खराब था, बाद में म बुखार आया था, उसी बुखार में डिस्टर्ब हो गया।
यानी कि आपको साथ बचपन से ही बहुत काफ़ी जो है समस्या है।
हाँ, हाँ, संघर्ष से ही लड़ते आ रहे हैं। अब देखिए आगे कितना संघर्ष करना पड़ रहा है।
देखिए मतलब कि इनका बचपन में किसी डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया पैर में और उस इंजेक्शन के कारण इनका पैर विकलांग हो गया। और उसके बाद जब इनके बड़े हुए विकलांग अवस्था में ही बड़े हुए तो शादी किए और शादी करने के बाद अ, आपकी पत्नी का शादी से पहले आँख उनकी खराब हुई या फिर बाद में?
हुँ, हुँ, वो तो खराब थी।
अच्छा खराब मतलब वो भी उनका भी उसी से फोड़ा हो गया।
हाँ। फोड़ा हो गया था।
इनके पत्नी का फोड़ा हो गया था लेकिन फिर भी अच्छा मतलब वही फोड़ा हो गया था और इसके बाद मतलब फोड़ा हुआ और फोड़ा में इनका आँख खराब हो गया।
हाँ, हुँ।
लेकिन खैर आँख खराब हुआ लेकिन वो भी इनके साथ राज़ी हो गई रहने के लिए और शादी हुआ। और शादी होने के बाद तो अब सब कुछ सही होना चाहिए लेकिन फिर भी भगवान का जो है अ, ऐसा अथवा कहर आया कि वो भी दोबारा उनका एक्सीडेंट हो गया जिसमें उनकी बच्चेदानी
6-7 6-7 देखिए, बचपन से ही संघर्ष करते हुए आ रहे हैं, 5 साल के थे तो बुखार आया, पैर खराब हो गया।
हम्म, हम्म,
फिर पढ़ाई-लिखाई चलने लगे किसी तरह से मान लीजिए पढ़ाई-लिखाई भी पढ़े हम बीए तक पढ़े हैं। <clears throat> इसके बाद शादी हुई।
हम्म,
शादी होने के 2-3 महीने के बाद माताजी का कुल्ली टूट गई।
हम्म,
वो मतलब दैनिक जीवन के कार्यों में सहयोग करती थीं, तो 2-3 महीने के बाद उनकी कुल्ली टूट गई, वो परेशान।
हम्म, हम्म,
अब किसी तरह से कर्ज़ को हम करके उनकी दवा करवाए।
हम्म,
फिर भी अब काम नहीं कर पाती हैं, अपना काम कर लेती हैं, दैनिक जीवन का काम।
हम्म,
फिर 4-5 महीना के बाद इनको गाय मार दी।
हम्म,
फिर अब इनको गाय मार देने के बाद स्थिति सही हुई तो ये जो पिताजी हैं ये जा रहे थे चट्टी पे। पिसान लेने के लिए हम जा नहीं पाएँगे वही लाने जाते हैं गए जा रहे थे लाने के लिए बस गाड़ी वाला मार दिया।
मतलब आपके जीवन के साथ हमेशा जो है तक संघर्ष है ही है।
हाँ हाँ हाँ।
चलिए अब हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आपके जीवन में खुशियाँ आएँ और आज से आपका जीवन का उदय हो और जो भी आप लोग चैनल पे काम कर रहे हैं, चैनल ग्रोथ हो, आपका इनकम अच्छा हो, हर चीज़ मतलब हम प्रयास करेंगे, भगवान से विनती करेंगे कि आपके साथ जो है सब अच्छा हो। और अभी देख रहे हैं आशा जी, निशा जी और rambilash जी, मतलब इनकी दो पत्नी। आप लोग को कैसा वीडियो लगा कमेंट में जरूर पूछिएगा भैया, जवाब देंगे, हम बार बार कर रहे हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।